गाइस ट्वेल्थ में इतना अच्छा रूल है तो टेंथ के कंपैरिजन में बहुत सिंपल हो जाता है ट्वेल्थ। अगर जो चीजें मैं बताऊंगा उसको आपने फॉलो किया ना तो पास होना बिल्कुल आसान हो जाएगा। और ये मैंने नहीं दिया है, ये बोर्ड की तरफ से ही आपको मिला है। और गाइस उसके पहले इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर दो, क्योंकि वहां एक मैं चैलेंज लेके आया हूं जिससे आपको मजा भी आएगा और कुछ ना कुछ मोटिवेशन मिलेगा। तो Pradeep Giri 334 डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है। और गाइस ये अपने चैनल को सब्सक्राइब करो, Giri Tutorials सब्सक्राइब करो और एमएसटी सीटी के लिए Pradeep Giri Update को। तो फटाफट अपना प्यार एंड सपोर्ट चैनल को दिखाओ जिससे हमारे अंदर भी एक जोश है। तो भाई कैसे सर, ये कैसे कैसे पॉसिबल है सर? भाई पॉसिबल है। मान लो फिजिक्स का, चलो मैं फिजिक्स का एग्जांपल ले लेता हूं। देखो साइंस वाले बच्चों को ना पास होना बहुत आसान है, बहुत तो बहुत ज्यादा आसान है। अगर मैं ले लेता हूं फिजिक्स में रिटन पेपर में बोर्ड में आपको 70 में से ओनली 7 मार्क्स मिला। अरे सर ऐसा मत बोलो सर, फेल हो जाऊंगा सर, 70 में से 7 मार्क्स। अरे रुके रहो ना यार, रुके रहो, अभी रुके रहो। देखो पप्पू को हम पास करवाते हैं, 70 में से 7 मार्क्स मिला। देखो मैंने बार बार बोला है कि जो आपके स्कूल में प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं ना, प्रैक्टिकल एग्जाम के अंदर आपका कितना भी कुछ भी दुश्मनी हो, पर अगर आप रेगुलर कॉलेज जा रहे हो, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर रहे हो, कोई टेंशन नहीं, बट आपने अपनी बुक सभी टाइम पे सबमिट किया या लास्ट टाइम पे सबमिट किया, टीचर चिल्लाने से पहले सही टाइम पे सबमिट किया, तो आपको 28 29 मार्क्स आराम से मिल जाता है। अगर लास्ट में किया तो भी 24 25 मार्क्स दे ही देती है टीचर, क्योंकि कोई कॉलेज नहीं चाहता कि उनके कॉलेज का जो ओवरऑल परसेंट है वो डाउन हो, इसलिए हर कॉलेज लास्ट में बोर्ड एग्जाम के लिए अपने बच्चों के लिए ट्राई जरूर करता है भाई, और बहुत अच्छा ट्राई करता है। तो ये दिमाग से टेंशन हटा दो कि यार ये टीचर मेरे को मार्क्स कम कर देगी, ऐसा कर देगी, वैसा कर देगी। देखो लास्ट में आपका मार्क्स प्रिंसिपल के पास ही जाता है, तो वो सभी को सभी मार्क्स को बैलेंस किया जाता है। क्यों बैलेंस किया जाता है, वो चेक किया जाता है कि टीचर ने इसको सही दिया है कि गुस्से में आके दिया है, तो वो चीजें चेक करके आपके मार्क्स को वेरीफाई करके करेक्ट कर दिया जाता है। तो भाई ये देखो, तो 70 में से आपको यहाँ 7 मार्क्स मिले, बट वहीं आपको इंटरनल के अंदर, इंटरनल के अंदर मान लो आपको 29 मार्क्स मिला है, 29 मार्क्स मतलब प्रैक्टिकल में, सॉरी प्रैक्टिकल में 29 मार्क्स मिला है, तो 29 plus 7 which is equal to हमारा हो गया 36 मार्क्स। कितना हो गया 36 मार्क्स। और पप्पू पास हो गया, क्योंकि 100 में से पासिंग क्राइटेरिया कितना होता है, ओनली 35 मार्क्स, पर पप्पू को कितना मिला 36 मार्क्स। तो भाई 7 मार्क्स तो आप आराम से निकाल सकते हो। 7 मार्क्स तो बस एमसीक्यूज कर लो, 1 मार्क्स के क्वेश्चन भी कर लिया ना, तो थोड़े बहुत फॉर्मूले भी याद कर लिए, दो दो लाइनें भी लिख दी, 2 मार्क्स के लिए 4 लाइनें, 3 मार्क्स के लिए 6 लाइनें, और उसके अंदर आपके आपको एक्सप्रेशन याद है, एक्सप्रेशन के डायग्राम याद है, डायग्राम को देख के एक्सप्रेशन को थोड़ा लिखना स्टार्ट कर दिया तो भी इतने मार्क्स आराम से मिल जाते हैं। तो पप्पू क्यों नहीं पास होगा? हर पप्पू को हम पास करेंगे जिनको टेंशन है कि सर मेरे को गड़बड़ लग रहा है, सर गड़बड़ घोटाला होने वाला है, कोई नहीं, सब स्कोर भी करेंगे एंड ग्रुपिंग को क्लियर भी करेंगे, क्योंकि आपके साथ हमारी पूरी टीम है। प्रदीप सर तो आपके साथ लगे हुए हैं, बस अपने चैनल को शेयर कर दो, हर जगह सपोर्ट दिखाओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।